शांतिका राजा चाइनल के सबी दर्शकों को मेरा जय येसू इस चालिस काल में आज की दिन हम शुदता के उपर मनन चिन्तन करेंगे जैसा वच्चन में हम पढ़ते ही नभी एजिकेल के ग्रंथ में अध्याय भैतिस वच्चन संक्या पच्चिस में में तुम लोगों पर पवित्र जल चुड़कूंगा और तुम पवित्र हो जाओगे में तुम लोगों को तुमारे सारी अपवित्रता से और तुमारे सब देव मुर्तियों के दूशन से शुद्ध कर दूँगा शुदता एक ऐसा अनमुल वर्दान है इसे ना हम पैसे से खरिच सकते हैं और ना किसी से छीन ले सकते हैं इस आद्यात्मिक शुद्धता को सीर्फ और सीर्फ अपनाना पड़ता है और इसे अपनाने के बहुत तरीके होते हैं जैसा कि सोचो इतना अच्छा कि हमारा पड़ोसी भी हमारे बारे में बुरा सोची न पाए देखो उस पवित्रता की नजर से कि हर एक इनसान में सिर्फ और सिर्फ भगवान नजराए बोलो प्रेम मैं वच्चनों को कि सामने वाल इनसान को जीने की एक आशा मिल जाए जब हम पाप में गीड जाए तो उस उड़ा पुत्र की तर वापस आनी की इच्छा करो रहो शुद्ध और मजबुत प्रभयेसु की तर तो विपत्ती बिमारी और अशुद्ध ताको अपनी जीवन में आनी का मोका ही न दो जी हाँ मेरे प्यारे दोस्तों सिर्फ प्रभयेसुक अपनाने से हमें शुद्धता प्राप्त होगी अगर हम में शुद्धता नहीं है तो चाए हम जितना भी कमाएं वह सब मिट्टी के समान है जिस प्रकार नभी मीखा के ग्रंत में अदैचे वचन संक्या चौदा में तू खाएगा पर भूख मिटेगी नहीं पेट हमेशा खाली रहेगा बचाने पर भी तू कुछ न संचित कर सकेगा और जो कुछ बचेगा भी उसे दूसरे आकर तलवार के बल पर छीन लेंगे जी हाँ आज के सामाजिक जीवन में हमें अपने सोच में अपने विचारों में बदलाव लाना होगा क्यूंकि हमारे विचारों से सब कुछ उत्पन होता है और वह हमारे कार्यों द्वारा प्रकट होता है इसलिए आज हमारे चारों और अत्याचार, अन्याए, बलतकार और लोग गलत तरिके के शारिक सबंदों में फसे हुए है इस पापमय प्रवृत्य से चुटकार पाने के लिए हमें अपने सोच को शुद्ध करना होगा हमें अपने विचारों को शुद्ध करना होगा और हमें अपने वचनों को शुद्ध करना होगा तब ही हमारे जीवन, हमारा समाज और हमारा देश में हम बदलाव ला सकेंगे तो आईए हम प्रात्ना करे उन सबों के लिए जो पापमय प्रवृत्ति में फसे हैं जो लोग गलत तरिके से संबंद में फसे हुए हैं हम प्रात्ना करे उन सबों के मन परिवर्तन के लिए कि वे प्रभू के पवित्र रक्त द्वारा शुद्ध होकर एक नया इंसान बन कर जीए आमिन